पहों प्रदेश अध्यक्स्ट वोतंत्र देव सिंग की अध्यक्स्ता में ये बड़ी जानकारी आपको बता दें बाजपा कारे समिती की कल लखनाव में बैठक होनी है CM योगी बाजपा कारे समिती की बैठक का उध्गाटन करेंगे आपको बताने प्रदेश अध्याक्स त्वतंत्रुदेव सिंग की अध्याक्स्ता में ये बैठक होगी कल ये बैठक होनी है लखनाव में केंद्र में मोधी सरकार के 8 साल पूरे होने पर भाजपा बड़ी तयारी में जुट गई है जनता तक सरकार के 8 साल के कामकास को पहुचाने की तयारी का प्लान बनाया गया है खबर है कि 30 माई से 14 जून तक सेवा सुशासन और गरीब कल्यान के कारिकरम किये जुआएंगे बता जा रहा है कि 31 माई को प्रधान मंतरी मोधी शिमलाब में सरकारी कारिकरम में शामिल होंगे इसके अलावा एक और दो जून को भाजपा शास्त राज्यों के मुख्यमंतरी केंद्रों में भाजपा के 8 साल पूरे होने पर उपलब्दिया गिनाएंगे और पाठी के तमाम पदा आधिकारी 15 दिनों तक देश भर में कारिकरम करेंगे तो सरकार के 8 साल पूरे होने पर बड़ी तयारी भारते जंतापाटी के ओर से की जा रही है घर गर जाकर सरकार के काम को बताया ज़ाईगा और इसी बीच लखनाव से बड़ी कवर मिल रही है सुभासपा अध्याग शोपी राजपर ने भाजपा के तारिफ किया है उपी राजपर ने भाजपा के चुनावी प्रवंदन को सराहा 24 घंटे चुनावी मोड में रहती है भारते जंतापाटी ये कहना है सुभासपा के अध्याग शोपी राजपर का कमरे में रहते हैं अकलेश, मायवती, सोनिया ये कहना है राजबर का हमें कमरे से निकल का जुनता के बीच जाना होगा इतना ही नहीं राजबर ने यहां तक कह दिया कि भाजपा के 24 घंटे चुनावी मोड में रहने की वज़ा से ही 37 साल बाद किसी दल की सरकार रपीट हुई है राजबर ने कहा कि जो मेहनत कर रहा है उसकी प्रशंसा तो कोई भी करेगा आपको बता दें इससे पहले ओपी राजबर अखिलेश यादव को नसीयत भी दे चुके हैं कि अखिलेश यादव को बाहर आना चाहिए एसी कम्रों से निकलना चाहिए कारेकर्टाओं से जुड़ना चाहिए मिलना चाहिए हमारे साथ में समय सुभासपा अद्याक शोम्रका शाजबर जी उन्हीं से बात करते हैं अद्याक जी बताइए का एक वयान आपका सामने आ रहा है मुख्यमंत्री जी की बड़ी तारीफ कर रहे हैं चार साल समाजवादी पार्टी की सरकार थी चार बार बसपा की सरकार थी और कांग्रेस की तो कई बार सरकार थी जो काम इन लोगों ने सरकार में रहते भी नहीं करा पाया वो काम भारती जनता पार्टी ने 6 साल में किया कि 6 साल में सरकार ने एक ठाने पर भैनर लगा दिया भैनर लगा हुआ कि भारती जंता पार्टी के कारिकरताओं का आना सक्त मना है ठाना प्रभारी ये किसी सत्ता पक्ष में किसी सरकार में ऐसा भैनर किसी ठाने पर नहीं लगा ये साफ जाहिर होता है कि जब सत्ता पक्ष के लिए दरोगा बैंदर इसे लगा सकता तो बिपक्ष का क्या सुनेगा और भारती जंता पार्टी चाहे मोदी जी हो चाहे योगी जी हो चाहे पूरी भारती जंता पार्टी ये 24 घंटा चुनावी मूड में रहते हैं सदन चल ला है योगी जी सदन छोड़के चले के उतरा खंड चुनाव प्रचार में है न वो लोग हमेशा 24 घंडा चुनाव मूड में रहते हैं वो सारे चुनाव 24 की चुनाव की तैयारी में हैं तो जो मेहनत कर रहा है तो उसकी तो प्रसंसा कोई भी करेगा देखे एक समय था कि कांग्रेस के नाम पर लोग उट देते थे टिकट मिल जाता था तो समझ लेजे को जीत गया अब आज कांग्रेस का क्या हाल है एक दौर था कि उत्तर प्रदेश में 19 साल लगातार कभी बसपा तो कभी सपा कभी सपा तो कभी बसपा लेकिन आज 37 साल के बाद सरकार द चुनाव बीत गया तो जोला जक्र उठा के घर में सुति गया तो सोने से नहीं होगा घर से निकलना पड़ेगा जंता के बीच में जाना पड़ेगा कैमरा सही होगी जी तेंदर के साथ चले शरूरा एविपी गंगा लखनोगी आगे बढ़ते हैं साहरनपूर के देवबन में जमिय तुलेमा ये हिंद का सम्मेलन चल रहा है दो दिवसिय सम्मेलन में आज मुसल्मानों को लेकर तीन प्रस्ताव पारिश किये गए इसमें इस्लामोफोबिया से लेकर विधी आयोग की 267 वी रिपोर्ट की सिफारिशों पर आक्शन लिया गया जो तीन प्रस्ताव पास हुए हैं उसमें साल 2017 में प्रकाशित लोग कमीशन की 267 वी रिपोर्ट में सिफारिश की गई है हिंसा पर उक्साने वालों को सजा दिलाने के लिए अलग कानून बनाया जाए इस पर तुरंत कदम उठाया जाए इसके अलावा सभी धर्मों के बीज आपसी इस अदभाव का संदेश देने के लिए संयुक्तरास्ट की ओर से स्लामोफोबिया की रोखसाम का अंतरास्ट्रे दिवस हर साल 14 मार्च को मनाने की प्रिस्टाब पर भी मोहर लगी वहीं भारतिय मुसल्मानों के लिए न्याय और आधिकारिक्ता पहल नाम से एक स्थाई विभाग बनाया गया जिसका मकसद ना इंसाफिक और ओपने की रणनीती विक्सित करना है आपको यह भी बता दें जमियत उलेमाए हिंद के कारिक्रम में 25 राज्यों से लोग पहुँचे थे इसमें करीब 1500 जमियत के मेंबर हैं जबकि कुल मौझूदगी 2000 से ज्यादा बताई जा रही है जमियत उलेमाए हिंद के प्रमुक महमूद असद मदनी सम्मेलन में भावुक हो गए और कहा कि बेज़ज़त होकर खामूश हो जाना कोई मुसल्मानों से सीखे उन्होंने कहा कि हमारे ही देश में अजनभी हमें बना दिया गया महमूद असद मदनी ने अखंड भारत की बात पर भी निसाना साधा उन्होंने अखंड भारत की बात करते हुए कहा मुसल्मानों के लिए आज रहा चलना मुश्किल कर दिया है ये सबर का इंतिहान है मुलाना महमूद मंदी सवक तमासाथ माचीत के लिए मौजूद है सर आज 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 आख भाउक हो गए ते स्टेज पे काफी सारी बाते आपने कही क्या स्थिति ऐसी बन गई है कि आज आज आपको इस तरीके से बात देखें पोडिशन ऐसी है कि नफरत का बाजार गरम होके है और लोग एक कौम को जो इंडिया की सेकिन लार्जेस्ट पॉपॉलेशन है उसको कटगड़े में खड़ा करके जलील करके बेईज़त करके रुस्वा करके एक खास निरेटिव बयान चलाया जा रहा है ऐसी पोडिशन में हमारे लिए जरूरी हो जाता है कि हम ये बात कहें कि भई देश को बचाना है और देश को बचाने के लिए हम सब लोगों को मिल करके काम करना होगा पूरी नाराज़गी सरकार को लेकर जलक रही थी तो क्या ये नाराज़गी जो मुझदा मुद्ध शिकायत है शिकवा है और शिकवा भी अपनों से ही होता है वो शिकवा है कि हमारी सरकार है हमारी गोवर्मेंट है और हम हिंदुस्तानियों को भारतवासियों को बाटा जा बाकी मुद्दों पर आपका क्या कहना है जिसने ग्यान में मस्जिद का मुद्दा है बाकी मुद्दे जिस तरगे से चल रहे हैं यह वह अभी तो आ जाएगा हमारी कि रिजुलुशन में उसके बाद ही कह सकेंगे कि हम अकेले नहीं है ना पूरी और्गनाइजिशन तंजीव में वह फैसला करेंगे उतरप्रदेश के मुख्यमंत्री योगया अज़िसनात ने आज वीर्सवरकर की जिएंति पर किताब का विमोचन किया जौरान सियन योगी ने कहा कि वीर्सवरकर को भी वो कभी नहीं मिला जस सम्मान की वह हफ्तान ने तो रांसीयम्योगी ने कॉंग्रेस पर भी वीर सावरकर की उपेच्छा का रूप लगाया तो वीर सावरकर की प्रतिभा को छुपाने का प्रयास पहले वीटी सर ने और उसके बाद आजादी की तदकाल बाद जिन लोगों के हतों में सत्ता आई उन्होंने वहर संभो प्रयास किया जब आपने देखाओगा कि सर्देय अटल भहरी बाचपी जी के नित्रत्व की सरकार ने जब पोर्ट विलियर में शेल्लर चेल में एक स्मिर्टिका बीर सावरकर के नामपरस नगाई थी तो उसके बाद आने वाली कॉंग्रेस नेत्रत्व की सरकार ने उसे वहां से अटा करके इस राज़नायक को अपमानित करने का काम किया अगे बढ़ते महिलाओं को लेकर यूपी सरकार का बड़ा फैसला काम काजी महिलाओं की शिफ्ट को लेकर अदे सूचना जारी की गई है महिला करमचारी की सेहमती के बिना शाम साथ बजे के बाद ड्यूटी नहीं लगा सकते हैं सरकारी और प्राइविट सेक्टर दोनों पर ये नियम लागू होगा अगर ड्यूटी लगानी हो तो महिला करमचारी से लिखित सेहमती लेना जरूरी होगा ये बड़ी खबर आपको बता दे जहां महिलाओं को लेकर यूपी सरकार ने ये बड़ा फैसला लिया है जूटी लगानी है तो महिला करमचारी से लिखित सेहमती लेना जरूरी होगा ये बड़ी जानकारी आपको दे दे बड़ा फैसला यूपी सरकार की ओर से लिया गया है जिसमें महिला सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए महिलाओं की हितों को ध्यान में रखते हुए ये बड़ा फैसला सरकार ने लिया है कामकाजी महिलाओं की शिफ्ट को लेकर अधिसूचना जवारी की गई है अगे बढ़ते यूपी विदान सभा के बजट सत्र में सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच तक राजवारी है सरकार पर अखलेश यादव के हमलों से सियासत गर्मा गई है लेकिन अखलेश के समाजवार प्रहार से घमासान शुरू हो गया है आज अखलेश यादव ने भाजवार पर बारी बारी कई हमले बोले उन्होंने भाजवार पर कई बड़े आरोप लगाए और यूपी के बजट को आखडों का खेल करा दिया इतना ही नहीं अखलेश यादव ने भाजवार के लोगों को डेमक्रेसी, सोशलिज्म, सेक्लूरिज्म दुबारा पढ़ने की नसीहत देते हुए समाजवार पर संग्राम छेड़ दिया है तरकार किस तरीके से आकड़ों से खेल लई है ये आकड़े समझागर के बतारी विकास हो जाएगा अरे आकड़ों से विकास सोड़ी होता है जमीन पर चीज़ें होते हैं तब विकास होता है बहस इस बात की नहीं है कि किस विचाधारा के बारे में मैं जानता हूँ कर अगर आपने ध्यान दिया हो तो नेता सदन समाजवादी pension को समाजवादी party की pension समझ रहे थे तो अभी तो B.J.P. को जो हमारे समिधान में प्रेंबल में लिखा हुआ है समाजवाद secular वो क्या है अभी उसी को समझना है क्योटी सवाल केबल इस बात का नहीं है कि प्रदेश को बचाना है इससे बड़ी लड़ाई है इस बार लोग तंत्र बचे समाजवाद बचे और सेक्लूरिजम बचे तो यह तीन बड़े सवाल है जिसका जवाब बीजेपी के पास नहीं है डेमोक्रेसी सोशिलिजम सेक्लूरिजम बीजेपी के लोगों को दुबार पढ़ना चीए और अगली बार जम मैं सधन में आऊंगा जो जो लोग समाजवाद नहीं समझ पा रहे हैं उनकी लिए किताब ज़रूर लाऊंगा एक वही सदन से उठे समाजवाद को लेकर अब संग्राम शुरू हो चुका है अखलेष्टे समाजवाद को समझाने की बात कही तो सत्तापक्ष ने पलटवारों की पौचार कर दी का निशी तोर से अखलेष्यादो जी को पढ़ना चाहिए कि घौक्वान स्री के बारे में क्या कहा था अगर एक लाइन ही पढ़ लेंगे तो फिर नहीं को समझाने जरूरत नहीं को यह लोगया का समाजवाद नहीं वो अपना समाजवाद पढ़ाएंगे लोगया के समाज प्रशिल सदन और सदस्यों के दुआरा किये जा रहे संसदी कारेों में विलंब का है इसलिए मानी नेता सदन और सभी विभागों के मंत्रीगन प्रतेक दशा में निरधारित समय में प्रश्णों और सूशनाओं के उत्तर सदन में और मानी सदस्यों को देना सुनिश्चित करें अन्यथा सदन के पास अपने अधिकार हैं और सदन अपने अधिकारों का प्रयोग करेगा कॉंग्रेस की MLC दीपक्ष सिंग ने ही ये मुद्दा विधान परिशद में उठाया क्या उन्होंने कहा वो भी आपको सुनबाते हैं विधान परिशद में आज सत्ता पक्ष के लिए उस समय सहज इस्थिती हो गई जब सभापती को ये कहना पड़ा कि जो अधिकारी या मंत्री समय से जवाब नहीं देते हैं उनके खिलाफ कारवाई की जाए हमारे साथ पर इस समय कॉंग्रेस MLC दीपक सिंग है जिनके सवाल के उपर ये पूरी कारवाई हुई उनी से जानते पूरा मामला दीपक जी क्या था पूरा मामला देखिए दीपक्ष की जिम्मेदारी बनती है सरकार जब हैंकारी हो जाए निरुत्तर हो जाए जवाब देह न रहे तो हम सरकार को चिताएं सरकार से सवाल पूछें कि ये हमारे नियम है ये हमारे अध्यादेश हैं ये हमारे सम्मिदान कहते हैं ये सासना जिस कहते हैं उसके प्रस सरकार उत्तर दे सरकार भागती है चुकि सरकार जवाब दे नहीं है तो मैंने एक पहला प्रसन लगाया था नियम 223 में जिसमें मैंने कहा था कि मेरे कई सारे सवालों के जवाब नहीं मिले हैं यूं कहें कि पुछे गए प्रसनों के सापेक्ष में 10 प्रसन जवाब मिले थे जिसमें पीट ने सम्मंदित था, सरकार ये कहके रही थी कि हमारे पास पर्याप सूचना नहीं है, सदन का अधिकार है, सदन जब चलता है तो अधिकारी सजग रहते हैं और समय पर जवाब देना, उनकी जिम्मेदारी बनती है और हमारे नियम और कानून भी यही कहते हैं, चुकि पीट पहले निदेश दे चुकी थी, दुबारा सरकार ने वही गैर जिम्मेदारा पूर्ण जवाब दिया, पीट ने बैठाते हुई है, सभवपती ने आदेश किया, जिन अधिकारीों ने ये कृत्त किया है, समय पर जवाब नहीं दिया है, उन्हें दंडित करें, तो दंड देने की ब्यवस्था पीट की तरब से आई है, मैं धन्यवाद दूँगा, ब्यवस्था को, अपने संविधान को, संविधान के रचेताओं को, जिनोंने सदन को ऐसे अधिकार दिये हैं, एगर पीट इमानदारी से कारवाई करने पर आ जाए, तो सरकार वेबस हो जाती है, नियाय होता है और करवाई होती है और अब ये वीडियो वाईरल भी हो रहा है, उधार पैसों का मामला है, उधार पैसे ना चुकाने के बाद युवाद की इस तरीके से पिताई की जा रही है आगे बढ़ते हैं बात अगली बड़ी खबर की रुद्रप्याग में साथ ट्रेकर लापता हुए है बड़ी खबर आपको बता दे रुद्रप्याग में साथ ट्रेकर लापता बता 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 रहे हैं कहां अब ये लापता हुए है SDRF की टीम उसकी तलाश कर रही है उप्रेशन के लिए सर्च उप्रेशन के लिए ये टीम रवाना हो चुकी है बड़ी खबर भी रुद्रुप्याग से जहां केदारनात धामे चार और यात्रियों की मौत को मामलद सामने आए केदारनात रहाएं केदारनात धानात पर अब तक 48 लोगों की मौत हो चुकी आपको बता दे चार धाम यात्रा को शुरू हुए 25 दिन का समय हुआ है और 25 दिन के अंदर ही कुल मिलाकर 99 यात्रियों की जान जा चुकी है जिसमें की सबसे ज्यादा जान केदारनाथ यात्रा के दौरान ही यात्रियों की गई है 48 यात्रियों बताए जा रहे हैं जिनकी मौत हो चुकी है तो आपको बता दे केदारनाथ यात्रा के दौरान चार और यात्रियों की मौत का मामला सामने आया है कुल मिलाकर ये जो आकरा है दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है 48 यात्रियों की मौत के दानात यात्रा के दौरान ही हो चुकी है वहीं अलमोडा में पेजल संकट बना हुआ है दरसल पेजल लाइनों से गंदा पानी आ रहा है जो पीने के लायक नहीं है रेला पाली वार्ड में बूते देर रात तक पानी के लिए लोगों की भीर लग गई दूर दरात के एक्षितरों से अलमोडा में पढ़ाई करने आए शात्र शात्रों का कहना है कि नलों में साफ पानी नहीं आ रहा है जिससे वो परिशान है पीने के पानी के लिए लोगों की करतारे लगी हुई हैं तस्वीरे भी आपको दिखा रहे हैं गंदे पानी की सप्लाई हो रही है जिसकी वज़ा से लोगों को परिशानी उठानी पट रही है अगे बढ़ते हैं 30 मई को होने जा रहे है सोमवतिया मावसिया इसनान को लेकर हरेद्वार में पुलस और प्रिशाफ से ने कमर कशनी है सोमवतिया मावसिया इसनान पर हर की पैड़ी पर शृद्धालों की भीड़ उमरने के लिए हैं चारता मियात्रा भी चल रही है, ऐसे में इस बार भीड़ भी ज्यादा ही रहने वाली है इसी को लेकर पुलिस ने पहले ही त्यारियां कर ली है, जांकि स्तिती से निपठने के लिए ट्राफिक प्लान त्यार कर दिया गया है मती अमावस्या है परसों, उसको लेकर पुले पुलिस फोर्स है उसकी यहां पर ब्रीफिंग की गई थी और पूरे एरिया को हमने 5 सुपर जोन में, 16 जोन में और 39 सेक्टर में इसको डिवाइट किया गया है जिसमें की अपर पुली सदिक्षक, पुली सदिक्षक और इस्पक्टर रेंग के अधिगारे लगाए गए है एक विस्ट्रिट ट्रैफिक प्लैन बनाए गया है जिसको कि हमने जारी भी किया है जो मोटा मोटा उसका अगर हम सिधानत माने तो यह है कि जिन लोगों को इस नान के लिए नहीं आना है या जिनको अनने स्थान उपर जाना है उनको शेर के अंदर प्रवेश अनावश्चक न करें वो या जो हाईवे है उससे निकन जाए आगे पड़ते रामनगर में अवैद खनन की शुकायतों पर तराई पश्रिम वनप्रभाग ने बड़ी कारवाई की है डियापो ने वनकर्मियों के चार टीमें गठित कर दी हैं ये टीमें आलग लग शेत्रों से अवैद खनन के मामले पर कारवाई कर रही है इस दौरान दस डंपरों को भी पकड़ा गया सभी डंपरों को सीज कर जुर्माना लगाने की कारवाई की गई है तो अवैद खरन के मामले में शिकायत पर ये कारवाई हुई है अवैद खरन की शिकायत लगातार मिल रही थी और इस पूरे मामले का संज्ञान लेते हुए डस डंपर को सील कर दिया गया है